तो अब वो रूमर सबसे बड़ा ये उठ के आ रहा है कि babar azam जो है उनको कप्तानी से हटाया जाएगा वर्ल्ड कप के ठीक बाद। और जो दो तीन नाम सामने आए हैं कि ये कप्तान हो सकते हैं, उनमें एक बेहद बड़ा नाम जो आया है वो आया है मोहम्मद रिजवान का। अब क्या मोहम्मद रिजवान बनेंगे पाकिस्तान के नए कप्तान? मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, आप मुझे ये बताओ कि क्या लगता है मोहम्मद रिजवान फिट हैं, बनने चाहिए या नहीं चाहिए कप्तान? कीपिंग इन माइंड कि पाकिस्तान के लिए इस टाइम पर सबसे ज़्यादा बल्ले से रन मोहम्मद रिजवान ही बना रहे हैं। जो दो मुकाबले पाकिस्तान जीता है वो दोनों भी इनकी बदौलत ही जीता है। तो बताइए भैया, आपसे मेरा सवाल है ये,
देखिए, मैं पहली बात तो इस चीज़ के सपोर्ट में नहीं हूँ कि रिजवान को कप्तान बनाया जाए,
किसके आप किसके सपोर्ट में नहीं है? रिजवान को कप्तान बनाया जाए या babar azam को हटाया जाए?
babar azam को हटाया जाए, टोटली सपोर्ट में हूँ।
ठीक है।
लेकिन रिजवान को कप्तान ना बनाने का मेरा जो पर्सनल हुआ कि देखिए, कुछ हमने बैट्समैन, हमने पहले भी कहा, कुछ बैट्समैन ऐसे होते हैं जो कैप्टनसी मिलने के बाद और निखर जाते हैं, कुछ बिखर जाते हैं।
हम्म हम्म
निखरने का प्राइम एग्जांपल है हमारे पास विराट कोहली, जब कप्तान बने तो वो रन्स की गति डबल हो गई।
विराट कोहली,
एकदम प्राइम एग्जांपल की बिखर जाते हैं वो है babar azam.
उसके तो बहुत सारे हैं, बिखरने के बहुत सारे हैं।
उसके तो बहुत सारे हैं, अगर अभी babar azam पे बात करें तो हाँ, फ्रेश एग्जांपल है babar azam.
फ्रेश एग्जाम्पल, ठीक है।
रिजवान के साथ भी वो हो सकता है कि अगर उन पे एडिड प्रेशर डाल दिया जाए कैप्टनसी का, हो सकता है, मतलब I we might be wrong कि हमें नहीं पता क्या है, लेकिन जो भी सिनेरियोज बने, अगर पाकिस्तान की बात करें लिटरली, पाकिस्तान के इतिहास में ऐसा रहा है जब जब किसी कप्तान बैट्समैन को प्रमोट किया गया एज अ कैप्टन तो वहाँ पे थोड़ा थोड़ा वो बिखरा है।
हम्म हम्म दिक्कत हुई है।
हाँ, तो मैं फिर भी चाह रहा हूँ कि एक मेरा जो बोल्ड टेक है, प्रिडिक्शन है कि सरफराज अहमद को वापस लाया जाए इस टीम में।
अच्छा, ये भैया एक शशांक भाई का ही है बोल्ड प्रिडिक्शन।
देखिए, एक तो बेहतर,
मतलब मैं बता रहा हूँ आपको, सौ सौ बंदे ढूंढने जाओगे उसमें से सिर्फ एक मिलेगा जो कहेगा सरफराज अहमद लाए।
देखिए एक तो देखिए एक तो बेहतरीन, एक तो अभी की इस पाकिस्तानी टीम में एक अच्छे मिडल ऑर्डर बैट्समैन हो सकते हैं, क्योंकि कोई नहीं, कोई ऑप्शन नहीं है रिजवान के बाद कोई ऑप्शन नहीं है।
हाँ नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, कोई नहीं है।
एक अच्छे मिडल मिडल ऑर्डर में बैटर हो सकते हैं। जब टेस्ट मैच में वापसी हुई है मोहम्मद सरफराज की, वहाँ पे उन्होंने अच्छा खेल के दिखाया, ठीक है।
ठीक है। हम्म
बॉल टू बॉल, क्योंकि पाकिस्तान में अगर आपको ज़्यादातर क्रिकेट पाकिस्तान में ही खेलना है तो आप स्टैटिक स्टैटिक वाइज भी अच्छे हो सकते हैं।
ठीक है,
सरफराज को अगर मौका दिया जाए, पहली बात तो वो एक अच्छा मिडल ऑर्डर संभाल सकते हैं, उन पे एक्सपीरियंस है।
बिल्कुल। हम्म
चैंपियंस ट्रॉफी जीत भले ही कोई भी रीज़न हो, लेकिन वो जीते हैं, उसके कप्तान सरफराज थे, तो उन पे एक बड़ा टूर्नामेंट में कैप्टन करने का और उसको जीतने का भी वो है।
जीते हैं,
और पाकिस्तान, हाँ, अनुभव है, 2019 में भी वर्ल्ड कप में भी कप्तान वही थे, तो एक तो अच्छा ऑप्शन है।
अनुभव है सबसे बड़ी बात। वर्ल्ड कप जीते थे, हाँ
और अगर एक बहुत ही ज़्यादा मतलब बोल्ड स्टेप लेना है पाकिस्तान को, that could be Shaheen Shah Afridi.
बिल
इसमें मुझे आपसे टेक जानना है, क्योंकि पीएसएल में कप्तानी करी है, जीते भी हैं, split captaincy can be option, but what's your take on Shaheen Afridi?
देखिए, स्प्लिट कैप्टनसी की आपने बात करी, ये भी reports के अनुसार आया है कि पाकिस्तान का जो बोर्ड है वो दोनों ही फॉर्मेट के लिए अलग अलग कप्तान चूज कर रहा है, तो वो भी आपको देखने को मिल सकता है।
दोनों format, red ball, white ball या फिर ओडीआई टी हाँ।
रेड बॉल और व्हाइट बॉल, रेड बॉल और व्हाइट बॉल दोनों उसके लिए, मतलब टी ट्वेंटी और ओडीआई के लिए एक अलग कप्तान होगा और टेस्ट मैच के लिए अलग कप्तान होगा। पर मैं वापस आता हूं, आपने बात करी अभी शाहीन शाह अफरीदी की, कि तो क्या शाहीन शाह अफरीदी होंगे पाकिस्तान के नए कप्तान?
हम्म
ये सवाल पूछा है शशांक भैया ने मेरे से, और मेरे को ऐसा लगता है कि देखिए बनाना चाहिए।
मुझे ऐसा लगता है बनाना चाहिए, एटलीस्ट एक फॉर्मेट में बनाना चाहिए।
एटलीस्ट एक फॉर्मेट।
आप बेशक टी ट्वेंटी फॉर्मेट ले लो, आप सिर्फ टी ट्वेंटी फॉर्मेट ले लो, पर बनाना चाहिए।
हम्म।
अब पता है आपको सबसे बड़ी बात क्या है कि मेरे को ऐसा लगता है कई बार, और हमने ऐसा भी सुना था कि babar azam और अफरीदी के बीच में रिफ्ट है।
हाँ।
अब देखिए वो ज़रूर उन्होंने क्लियर की थी, पर फिर वही बात है, रूमर्स में कुछ ना कुछ सच्चाइयाँ ज़रूर होती हैं।
हम्म।
अब अफरीदी इतने बड़े लेवल के गेंदबाज बन चुके हैं, इतने ऊंचे स्तर के गेंदबाज बन चुके हैं, और वो उन्होंने प्रूव भी किया है। इस पूरे वर्ल्ड कप में पाकिस्तान का बेहद गंदा फॉर्म चल रहा है ना, कुछ भी नहीं चल रहा उनका, ना फील्डिंग ना बॉलिंग ना बैटिंग, पर शाहीन अफरीदी ही एक ऐसे प्लेयर हैं जो विकेट ले रहे हैं पाकिस्तान के लिए। वो प्लेयर कुछ कर रहा है और मुझे लग रहा है उस प्लेयर को ना अभी वो जो भूखे वाले प्लेयर होते हैं ना कि अभी इसको भूख है और कमाल करके दिखाएंगे, और आप उनको एक, अ, वो दीजिए, आप उन पे प्रेशर डालिए, आप उनको दीजिए एक कप्तानी का वो जो होता है ना एक बहुत बड़ा रोल दीजिए, वो उस रोल को निभाएंगे, वो करके दिखाएंगे। मेरे को उम्मीद है शाहीन शाह अफरीदी से, पहले उन्होंने पीएसएल में करके भी दिखाया और मेरे को लगता है वो as a captain Pakistan T twenty cricket team के लिए बहुत फिट बैठ सकते हैं। सबसे बड़ी बात देखिए आप, उनकी रिस्पेक्ट है, उनकी रिस्पेक्ट है पूरे वर्ल्ड क्रिकेट में शाहीन शाह अफरीदी की रिस्पेक्ट है। आप इंडिया का टॉप से टॉप लेवल का बल्लेबाज ले लो, विराट कोहली ले लो, विराट कोहली भी शाहीन शाह अफरीदी की रिस्पेक्ट करता है। विराट कोहली भी पहली बॉल पे शाहीन शाह अफरीदी को नहीं मारेगा। हालांकि babar azam, रिजवान, इन सब के आपने देखो बहुत इनके क्रिटिक्स हैं, बहुत इन पे सवाल उठते हैं कि आप ये नहीं करते, आप वो नहीं करते।
हम्म।
शाहीन शाह अफरीदी को बता दीजिए, आपने बहुत सारे सवाल देखे हो तो नहीं देखे, मतलब वन ऑफ द ओनली मैं कहूँगा cricket player in the team of Pakistan जिनकी वर्ल्ड क्रिकेट में बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है, फिर चाहे वो इंडिया हो या कोई भी देश हो। तो मुझे लगता है वो कप्तानी के लिए एक सही प्लेयर हो सकते हैं।
एंड आई थिंक एक बहुत बड़ा जो रोल इन सब चीज़ों में, क्योंकि जब बात करते हैं हम कैप्टन बनाने की तो बहुत बड़ा रोल आता है कि आपकी इमेज भी कैसी है।
हम्म। इमेज कैसी, बहुत सही बात है, बहुत अच्छी इमेज है।
शाहीन शाह अफरीदी की जो इमेज है ना, वो भी एक गुड बॉय इमेज है, क्योंकि हमने देखे हैं पाकिस्तानी बॉलर्स और जो कि जिसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं है कि वो एग्रेसिव होते हैं, क्योंकि मेरे फेवरेट रहे हैं शोएब अख्तर।
हाँ।
आज भी अगर फास्ट बॉलर की बात होती है, बिना शोएब अख्तर की पूरी नहीं हो पाती हमारे इस पैनल में भी, तो वो एग्रेशन बहुत अच्छा लगता है। लेकिन उसमें भी एक गुड बॉय इमेज है शाहीन शाह अफरीदी की, वो कहीं ना कहीं उनके एक तो फेवर में काम कर सकता है, क्योंकि जब आपकी एक गुड बॉय इमेज है तो आपकी टीम रिस्पेक्ट करती है।
बिल्कुल। हम्म।
हमने बहुत सुना, हमने हसन अली का आपको वो इंटरव्यू याद है कि हम तो बाबर को किंग ही बोलते हैं, क्योंकि वो उनकी ड्रेसिंग रूम में रिस्पेक्ट है।
बात कर रहे थे।
वो रिस्पेक्ट आपको तब वो कंटिन्यू रहेगी जब आप लगातार रन्स भी करते रहेंगे, भले ही टीम मैचेस जीत रही है हार रही है, वो ड्रेसिंग रूम रिस्पेक्ट बहुत ज़रूरी है। वो शाहीन शाह अफरीदी के पास है, पॉइंट नंबर वन।
हम्म।
एंड दूसरा, क्योंकि शाहीन शाह अफरीदी खुद एक बॉलर है, क्योंकि देखिए बैटिंग में आपकी कैप्टनसी नहीं आएगी, क्योंकि इन दी एंड बैट्समैन को ही खेलना है।
बिल्कुल।
अब babar azam कैप्टन है, इसमें इमामुल हक अगर वो देखिए टीम सिलेक्शन में वो कैप्टन की कॉल है, लेकिन उसके बाद इमामुल हक अगर आउट हो गए तो वो babar azam की दिक्कत नहीं है। कैप्टनसी आपकी मेन देखी जाती है जब आपकी टीम बॉलिंग कर रही हो, और क्योंकि शाहीन शाह अफरीदी खुद एक बॉलर है, खुद पहला ओवर डालते हैं, चाहे कोई भी फॉर्मेट हो, वहाँ पे अगर उन्हें कप्तानी दी जाए ना तो वो गेम को मुझे लगता है ज़्यादा आराम से, ज़्यादा अंदर से देख पाएंगे।
कोई भी फॉर्मेट हो वो मतलब डबल जोश के साथ खेलेंगे यार।
क्योंकि देखिए उन्हें
आप कप्तान हो, आपको लीड फ्रॉम द फ्रंट करना है, आपको पास पहला ओवर डालने का मौका है तो बॉल आपके हाथ में ही देगी। तो मेरे ख्याल से एक परफेक्ट रोल है और वो मतलब होता है यार कप्तान हूं मेरे को तो प्रूफ करके दिखाना ही पड़ेगा तभी बाकी करेंगे।
और शाहीन शाह अफरीदी देखिए बॉलर है, पहली बात तो वो बॉलर्स को अच्छा समझेंगे, उसके बाद उन्हें पता है कि बॉल कैसा चल रहा है, उन्हें पता है कि पिच कैसा बिहेव कर रही है, और उन्हें पता है कि अगर मैं यहाँ से, क्योंकि देखिए जिस एंड से, जिस व्यू से मोहम्मद अफरीदी अपना रनअप स्टार्ट करेंगे, उन्हें पता है कि यहाँ से क्या क्या ऑप्शन, क्योंकि देखिए हमने एक सेइंग है क्रिकेट में कि सबसे ज़्यादा गेम अच्छे से दिखता है विकेट कीपर को, क्योंकि वो एकदम बैट्समैन के पीछे है और उसको पूरा गेम दिख रहा है।
हम्म हम्म
अगर उसके बाद किसी के हाथ में है ये गेम कहाँ जा सकता है, बैट्समैन को कभी कभी बहुत तवज्जो दी जाती है, लेकिन उसमें बॉलर का बहुत बड़ा हाथ होता है।
बहुत बड़ा हाथ है,
वो हमने देखा जब इमरान खान कैप्टन बने पाकिस्तान के, वो एक डेस्टिनी, वो एक पीरियड जब ऑस्ट्रेलिया में अभी पैट कमिंस बने, हालांकि वाइट बॉल्स में है कुछ इश्यूज, लेकिन रेड बॉल में हमने देखा है पैट कमिंस ने अच्छी कप्तानी करी है। और इसका कोई ये वो नहीं है कि वो बहुत बड़े greatest of all time captains में, वो जस्ट इफेक्ट हुआ है क्योंकि वो एक एज अ बॉल बॉलर है वो, और बॉलिंग को वो उस लहजे से अच्छा समझेंगे। ये आंकड़े हो सकते हैं शाहीन शाह अफरीदी के भी, लेकिन आपको उनको टेस्ट करना पड़ेगा। इन दी लास्ट आपने पीएसएल में भी टेस्ट किया, पहला टूर्नामेंट जिताया, मेरे ख्याल से दूसरा भी पीएसएल फाइनल खेले थे, उसमें भी अच्छा परफॉर्मेंस था टीम का, टीम ने अच्छा किया था उनकी कप्तानी में।
करना पड़ेगा,
तो शाहीन शाह अफरीदी का बनता है टी ट्वेंटी में तो एटलीस्ट बनता है उनका कैप्टन बनना।
बनता है बिल्कुल।